फाइनली वीडियो तो आ गया, अब ध्यान से देखना और पूरी वीडियो देखना बहुत ही ज़्यादा यूसफुल है, होनिस्टा यूस करते करते बोर तो हो ही गए होगे, कुछ नए अपडेट और फीचर्स नहीं आ रहे है, मैंने होनिस्टा V7, V7.1 की सैटिंग, V7.1 क नियू अपडेट और फीचर्स पर वीडियो तो बना दी, बढ़ डेवलपर मॉट की सैटिंग पर वीडियो नहीं बनाई, पहले मैं उसका रीजन बता देता हूँ, जैसे V7 अपडेट आया था, तो काफी नियू सैटिंग अट करी थी, और मैंने इसी वीडियो में आपको बोला था, डेवलपर मॉट की सैटिंग पर वीडियो जल्दी आ जाएगी, बढ़ बात में मुझे पता चला कि कुछ दिनों में V7.1 का नियू अपडेट आएगा, और मुझे पता था कुछ सैटिंग रिमू हो जाएगी, और ऐसा ही हुआ, पोस्ट लेयर वाली सैटिंग भी आप रिमू कर दी है, राउंड एज में रिल शेयर करते थे, वो भी आप रिमू कर दी है, ऐसे ही जो V7 में काफी यूसफुल सैटिंग आई थी, वो भी आप रिमू कर दी है, इसलिए फिर मन नहीं होगा वीडियो बनाने का, बट मैंने आपकी इतनी प्यारी कमेंट ड रहे है, उसकी solution बता दूँगा, और Honista की new tips and drugs भी बताने वाला हूं, कुछ दिनों में वीडियो आने वाला है, तो subscribe करके रखो, ठीक है, तो सबसे पहले यहां से developer mode को enable कर लेना, home button प्रेस करके developer mode पर आजाना, अब यहां पर आपको meeta conferring setting पर आजाना है, इतना तो आप सब भी को पता है, आपकी post पर कुछ भी आप caption लगाते हो, या Google से कोई भी सारी उटा के डाल देते हो, और उसको आप story पर post करते हो, तो उसका जो caption है, वो अगर बड़ा हुआ तो so नहीं करता, और आपको post के साथ caption को भी दिखाना है story पर, कुछ ऐसे, या आप देख सकते full captions औ आपको पसंद आए, वो comments में जरूर लिख के जाना, अब search करना है profile highlight click into grip, इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, आपको highlight देखने के लिए ऐसे बार बार टैप करना पड़ता है, तो उसके लिए आपको ये option enable करना है, इसके बाद highlight पर click करोगे, तो इसे grip पर आपकी सारी videos photos आ जाएगी, डिरेक यहां से आप highlight देख पाऊगे, यह आपको तब खाम आ सकता है जब आपको किसी की highlight में last में कुछ देखना हो, तो इसे बार बार टैप करने की जरूरत नहीं, सीधा आपको यहां से उपर नीचे करके आप देख सकते हो, तो अगर आप देखोगे तो यहां पर आपको gallery का new UI देखने को मिलेगा onista में, यहां आपको सारे अलग-अलग folder मिलेगे, यहां से आप photo videos, story पर share कर पाऊगे, तो यह official Instagram पर तो देखा योगा आपने, तो उसके लिए आपको search करना है gallery album picker, एक ही option है इसको enable कर लो, इसके बाद आपको new UI update हो जाएगा gallery क इसके बाद एक और settings बताता हूँ, उसके लिए आपको setting पर आना है Instagram secret option में आकर search करना है change gallery, इसको enable कर लो, इससे आपकी gallery का look ऐसा हो जाएगा, इसको आप बड़ा चोटा ऐसे zoom कर पाऊगे, simple, तो अगर आप दोस्तों को बहुत जादा बार ऐसे mention करते रहते हो, तो अलग- इसको restart कर लेना, इसके बाद story पर आके swipe करके यहां से mention करना है, तो यहां आपको plus icon मिल जाएगा, और एक साथ सभी को add कर लेना, जिसको mention करना है, इसको बड़ा कर दो, तो यह देखने में काफी सही लगता है, आपको पसंद ही आया होगा, तो वीडियो अभी like कर दो, अब search करना है, clips brightness, इसको enable कर लो, नीचे यहां पर आपको 50 या 100 बस इतना set कर लो, clip brightness से याद आया होगा, clips branding नाम से भी features था, जिससे आप reel कर सकते थे timer के साथ, तो अगर आपको होनिस्टा में automatic timer वाली story लगाना है, तो मेरी ये वीडियो देख लेना, ये वीडियो के बाद, हो जाएगी, और वहाँ आप जितने भी add करोगे, उतनी brightness आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, तो आप try कर सकते हो, और बहुत ज़्यादा वार भी मत कर देना, फिर आपके आपको में दर्द होगा, और आप मुझे आके DM कर दोगे, कि ये भी आपकी वज़े से हुआ, इ अपने official Instagram पर देखा ही होगा, कोई भी real send करता है, तो automatic play हो जाती है, पर ऐसा honest time में तो होता ही नहीं है, तो इसको enable करना पड़ता है, तो उसके लिए आपको search करना है, full auto play, ये दो option enable कर लो, इसके बाद आपकी real ऐसे बाहर से ही play हो जाएगी, जैसे आप देख सकते हो, अग और अगर आपको size को बढ़ाना है, तो आप 200 कर सकते हो, तो real की size ये वो ऐसी बड़ी हो जाएगी, और आप मेरी subscriber size को भी बढ़ा कर दो, 85% लोग बीना subscribe किये देख रहे हो, इतनी सारी videos बढ़ा दी आपके लिए, और subscribe नहीं करते हैं, ये तो गलत है, जल्दी से subscribe करके ये line नोट्स टाइप करना है, वो कर देना, तो आपकी नोट्स पर ज्यादा वर्ट के साथ आप टाइप कर पाऊगे, अब सर्च करो story photo dump thumbnail, और ये option को on कर लेना, इसके बाद story पर आकर यहाँ पर swipe करना है, तो यहाँ आपको new style में photo add करने का icon मिल जाएगा, आपकी gallery में जो भी आपके वो यहाँ animation करेंगे, जो देखने में काफी cool लगता है, जिसने भी पहली बार होनी स्था install किया होगा, उसको ये problem तो होई रही होगी, जब भी iOS emoji font use करते हैं, तो ऐसे blur हो जाते हैं, तो उसके लिए मेरा ये video देखो, इसमें जो भी settings बताएगे, उसको on कर लेना, त इसमें कर सकते हैं, ये भी काफी useful features है, अगर आप ज़्यादा pics story पर लगाते हो, बट अगर आप इसे on कर लोगे, तो आपकी जो png use करते होगे, वो यहाँ पर आप use नहीं कर पाऊगे, तो आप देख लेना, आपको क्या करना है, अब search करो clips, relative, timestamp और ये मेरा favorite features है, first option on कर इससे आप कोई भी real, कब upload हुई है, कितने week हुए है, वो यहाँ से पता कर सकते हैं, उसका username के site पर ही आपको दिख जाएगा, कि ये कितने week पहले upload हुई है, और दीन का होगा, तो डी लिखा हुआएगा, इतना तो पता ही होगा, अब search करो story photo dump toolbar, एकी option है तो on कर लो, और फ करके भी gallery तो on करी सकते है, तो कुछ seconds आप आपने बचा सकते हो, ये settings on करके, ठीक है, और toolbar वाली settings से आप story पर ऐसा यहाँ पर shortcut में add photo का tab add हो जाएगा, तो ये भी एक shortcut ही है, कुछ seconds आप बचा सकते हो, ये setting on करके, ठीक है, और अभी तक ये video देख रहे हो, तो आप लग्क download कर लेना, download करने के बाद, यहाँ पर कोई भी password नहीं है, तो आपको यहाँ पर new 20 png मिल जाएगी, जो कि मैंने आपके लिए बनाई है, और इसको कैसे use करना है, वो भी बता देता हूँ, आपको कोई भी real share करना है, और उसके बाद यहाँ पर swipe करके, यहाँ से add to photo पर जाके यह सारी png आपको मिल जाएंगे, जो भी पसंद हो, आप simple यहाँ पर इस तरीके से set कर लेना, तो round age में real आप ऐसे share कर पाऊँगे, होनिस्टा v7 में story real upload करते तो quality खराब हो जाती है, तो उसके लिए मेरा ये video देखो, full HD quality में story real post कर पाऊँगे, कुछ settings remove कर दिये, पर जो बी settings आए, उसको use करो और full HD quality में story upload करो, बाई